अस्सलाम वालेकुम, हैप्पी न्यू ईयर। कैसे हैं आप सब? नए साल की खुशी में आज हम बनाएंगे एक ख़ास स्पेशल कुकीज़ जो आप सब ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत आसान रेसिपी है। चलिए शुरू करते हैं। अंडे की दो सफ़ेदियाँ लेनी हैं, उसमें चुटकी नमक डालें और इसको अच्छा सा बीट कर लें। तब तक बीट करें जब तक ये फुल वाइट ना हो जाए फोम की शक्ल में। मैं फिर से बता दूँ, अंडे की दो सफ़ेदियाँ लेनी हैं, उसमें एक चुटकी नमक ऐड करना है और अच्छा सा बीट करना है। जब ये इतना बीट हो जाए तो इसमें हम पीसी हुई चीनी डालेंगे आहिस्ता आहिस्ता, एकदम सारी नहीं उठानी है, एक एक चम्मच करके हम इसमें ऐड करी जाएंगे, साथ के साथ बीट करी जाएंगे। चीनी मैंने ली है वन बाई थ्री कप। साथ के साथ बीट करी जाने और साथ के साथ हमने इसमें चीनी ऐड करी जानी है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी आपको ज़रूर मिले। अब इसमें Vanila essence ऐड कर लें और इसको दोबारा अच्छा सा बीट करें। ये आलमोस्ट हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है।
ये देखें, इस तरह बीट करने के बाद ये इतने इतने वो पीक फॉर्म में आ जाएगी कि ये बाउल उल्टा करने पर भी गिरेगी नहीं। बिल्कुल इस तरह आपने इसको रेडी करना है। अब इसको पाइपिंग बैग में आप शिफ्ट कर दें। और बेकिंग ट्रे में शेप दे दें। इसको अपने पंद्रह से बीस मिनट बेक करना है और पंद्रह से बीस प्री हीटेड ओवन में। और अगर आप चाहें तो ऊपर इस तरह स्प्रिंकल ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। मिक्सचर हमारा, बाकी का जो मिक्सचर हमारा बचा है, इसमें हम पिंक कलर ऐड करेंगे। आप चाहें तो कोई और कलर भी ऐड कर सकते हैं। पिंक कलर ऐड करके थोड़ा सा इसको बीट कर लेंगे हम। और पाइपिंग बैग में ना कलर को पानी में घोल के तो इस तरह साइडों से आपको दो तीन ड्रॉप्स डाल दें एक डिज़ाइनिंग के लिए। और ये देखें कितने मज़े का कलर आ रहा है, डिज़ाइनिंग हो गई है। इस ट्रे को भी हम इसी तरह पंद्रह से बीस मिनट के लिए बेक कर लेंगे। और ये देखें बेक होने के बाद कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं और ये खाने में और भी मज़े के लग रहे हैं। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर दें और मुझे अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा। Thank you.